और हम चर्चा करेंगे दर्द और SEXUAL DISORDER के बारे में, क्योंकि ये आम समस्या बन चुकी है और बहुत सारे लोग हैं इस बीमारी से पीड़ित है। बहुत सारे जो लोग हैं जिनको नीचे जो हमारे टेस्टिस है, testicles हैं, जो उनमें स्वेलिंग आ जाती है, सोजिश आ जाती है, जिनके कारण उनको चलने में तकलीफ होती है, उठने बैठने में काफ़ी तकलीफ होती है, बहुत सारी पेन किलर्स भी वो यूज़ करते हैं, उसके बाद भी उनका किसी तरह का कोई समाधान नहीं हो पाता है और आखिर में पेशेंट बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। उसके बारे में मैं आ-, हम आज बात करेंगे। उसमें हम बात करें कि कोई चोट लग जाती है या खेलते वक्त कोई बॉल लग जाती है आपको, या आप गिर जाते हैं, कोई एक्सीडेंट के दौरान आपको लग जाती है, या किसी कीड़े ने या किसी, अ, मच्छ-, अ, मच्छर हैं या कुछ और हैं जो आपको काट लेते हैं, उसके कारण आपको वहाँ पे सोजिश रहने लग, लगती है, या आपको किसी तरह की और कोई समस्या है उसके कारण आपको इस तरह की समस्या अगर आ रही है तो उसके पॉइंट कुछ मिलते जुलते ही हैं, हम आपको बताएंगे इसी वीडियो में। देखते रहिए आप और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इसका एडवांटेज ले सकें, यानी दूसरे लोग भी इसका फ़ायदा ले सकें। जिस तरह आप भी फ़ायदा ले रहे हैं इस तरह दूसरे लोग भी फ़ायदा ले सकें और इस बीमारी को हम दूर कर सकें। ये पॉइंट है, जो दो पॉइंट है वो आपके सेम रहेंगे, लेकिन दो पॉइंट की लोकेशन चेंज हो जाएगी। आप बीच वाली उंगली पे देख रहे हैं, इसकी इंपॉर्टेंस बहुत है, बीच वाली उंगली की इंपॉर्टेंस बहुत है। लगभग सारे पॉइंट इसी उंगली के ऊपर आते हैं। तो आप इसके लिए एक रिंग भी आती है अलग से, जो हर पॉइंट को एक्टिवेट कर देता है। उसको हाथ में डालनी और निकालनी होती है बार बार, यानी उसको घुमाना होता है। तो वो घूमेगी बार बार तो आपके सारे के सारे पॉइंट एक्टिवेट कर देगी। आपको ना तो इसकी जरूरत पड़ेगी प्रोब की और ना ही इन पेन की या कोई भी नुकीली चीज़ की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। आप किसी भी टाइम वो यूज कर सकते हैं। ये देखिए, ये पॉइंट है, ये स्टार्टिंग का उस तरफ ऊपर से आप जब देखेंगे तो ये पॉइंट है, इसको आपको दबाना है दिन में वही दो से तीन बार, पाँच से छः मिनट के लिए एक पॉइंट को दबाना है। आप इसको दो बार भी दबा सकते हैं, आपके पास कम समय है तो। और जो मैंने थोड़ी देर पहले ये पॉइंट बताया है ऊपर, उंगली के बीचों बीच भाग से थोड़ा सा रिंग फिंगर की तरफ ये पॉइंट है, आपको यहाँ पे दर्द भी महसूस होगा क्योंकि ये बड़ा और मेन पॉइंट है। तीसरा जो पॉइंट है ये हल्का सा इसके तिरछेपन में पॉइंट है, ये पॉइंट आपको एक यूज करना है। यहाँ पे आपको प्रेशर देना है, हल्के हाथ से प्रेशर देना है। ध्यान रखिए जितना आपको सहन हो सिर्फ उतना ही प्रेशर देना है। इसके साथ साथ में अगर आपको कील मुहासे हैं, कभी छाती पे, कभी पेट पे, कभी आपको पैरों में, हाथों पे, पीठ पे, कहीं भी आपको बार बार मुहासे हो रहे हैं और आप उससे बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आपको कब्ज भी रहती है, तो आप इस पॉइंट का यूज़ साथ में कर सकते हैं। उसके लिए भी ये बहुत बेहतर है, बहुत बेहतर पॉइंट ये माना जाता है उसके लिए। साथ में आपको ये नीचे पॉइंट दिया गया है उंगली के बिल्कुल बीचों बीच और थोड़ा सा नीचे उतर के ज्वाइंट के, ये देखिए आप इसको गौर से देखिएगा, इसका आप यूज कर सकते हैं। ये हमारे हाथ, ये हमारे पैरों पे भी होते हैं पॉइंट, लेकिन आपको इस समय मैं सिर्फ हाथ में ही बता सकता हूँ। ये भी बड़े कारगर पॉइंट है। इस पॉइंट का यूज़ जो नीचे बता रहा हूँ मैं आपको, इस पॉइंट का यूज़ इतना ही नहीं, अगर आपको कोई कुल्ले की समस्या है, आपको दोनों पैरों में दर्द रहता है, आपको पैरों के अंदर हल्की हल्की स्वेलिंग रहती है, तो उसमें भी ये बड़ा कारगर है। साथ में आपको जेनिटल एरिया में यानी आगे के हिस्से में कहीं भी सोजिश है, दर्द है, या वहाँ पे आपको कोई खुजली महसूस होती है, उसमें भी तो बड़ा कारगर है, आपको आप उसमें भी इसको यूज कर सकते हैं।
इसी के साथ में मैं आपसे अलविदा चाहता हूं दोस्तों, फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में नए सेशन के साथ, नई जानकारी के साथ। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप हमें हर जगह पे, हर चैनल फॉलो कर सकते हैं और इस तरह की जो जानकारी है हम आपके साथ साझा इसलिए करते हैं ताकि आप जागरूक रहें, अपनी बीमारी का इलाज करें। और क्योंकि अभी जितने मरीजों के ऊपर हमें डॉक्टर चाहिए उतने डॉक्टर नहीं मिल पा रहे हैं, इसके कारण हमारी जनता जो है काफ़ी परेशान है, काफ़ी बीमारी में है, बहुत सारी दवाइयाँ खाती है और परेशान रहती है। और साइंस इतनी स्ट्रांग होने के बाद भी हम सालों भर दवाइयाँ खाते हैं, treatment नहीं मिल पाता। उसी के लिए एक मुहिम है ड्रग फ्री इंडिया स्वस्थ भारत अभियान, इसको आगे बढ़ाएं, वीडियो को शेयर किया करो, कोई इंक्वायरी हो, कोई बात हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमें बताया करो। और आप लोगों के माध्यम से, आप लोगों के आगे बढ़ाने के माध्यम से ही हम लोगों तक ये पहुंचा पाते हैं। धन्यवाद।